हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम Odometer के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसे Odograph, Mileometer या Milometer के नाम से भी जाना जाता है। तो सबसे पहले इसके हम जनरल डेफिनेशन देखते हैं। दी Odometer और odograph is an instrument which is used for measuring the distance travelled by vehicles such as car और बाईसाइकिल्स। मीन्स Odometer हमारा एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी हेल्प से हम कार और बाईसाइकिल के ज़रिए कितना डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं इस चीज़ को मेज़र कर सकते हैं। The device में भी इलेक्ट्रॉनिक, मैकेनिकल और combination of two electro mechanical, यानी ये आपका एक ऐसा डिवाइस होता है जो आपका मैकेनिकल भी हो सकता है, इलेक्ट्रिकल भी हो सकता है, या फिर इन दोनों के कॉम्बिनेशन फॉर्म में भी हो सकता है। In foreign countries it is also known as mileometer और Milometer. फॉरेन की कंट्रीज़ में यानी बाहर के देशों में ये Mileometer या Milometer के नाम से जाना जाता है, क्योंकि हम जानते हैं कि फॉरेन की कंट्रीज़ में जो डिस्टेंस रहती है उसको माइल्स में मेज़र किया जाता है, इसलिए वहाँ पर Odometer का जो नाम है वो Milometer या Mileometer के नाम से जाना जाता है। और इंडिया की बात कर ले तो यहाँ पर डिस्टेंस किलोमीटर में मेज़र होती है, इसलिए यहाँ पर इसका नाम Odometer जाना जाता है। अब हम डिस्कस करते हैं कि इसकी जो डिस्कवरी है उसको किसने दिया था, मीन्स इसका इन्वेंशन किसने किया था। तो एंशिएंट टाइम में बहुत सारी कंट्रीज़ में इसका इन्वेंशन हुआ था, चाइना में, अमेरिका में भी इसका इन्वेंशन किया गया था, जो कि एक ओल्ड इंस्ट्रूमेंट था और उसका एक सेटअप कुछ दूसरे तरीके से बेस्ड था। बट हम विकिपीडिया की बात करें तो हमें पता चलता है कि थॉमस सेवरी ने 1698 में इसकी डिस्कवरी की थी, मतलब इसको इन्वेंट किया गया था। और उसके बाद कुछ अलग साइंटिस्ट जिसमें बेंजामिन फ्रैंकलिन थे और अदर साइंटिस्ट ने, उन्होंने भी हेल्प करके इसका एक न्यू वर्जन प्रोड्यूस किया था। तो इसकी इन्वेंशन में काफ़ी हमें अलग तरीके से हिस्ट्री भी देखने के लिए मिल जाती है। फिलहाल हमारे पास जो बेसिक डेटा है विकिपीडिया का, उससे हमें ये पता चलता है कि थॉमस सेवरी ने 1698 में Odometer को इन्वेंट किया था। तब यहाँ पर हम प्रैक्टिकली देखते हैं कि हमारा Odometer किस टाइप से हमें देखने के लिए मिलता है। तो हमने अभी आपको बताया कि हमारे पास टू टाइप के होते हैं Odometer, एक हमारे पास होता है इलेक्ट्रॉनिक, दूसरा मैकेनिकल। तो यहाँ पर अभी जो आप डायग्राम देख रहे हैं, यहाँ पर इस डायग्राम में जो आपको zero nine one three zero eight जो नंबर लिखा हुआ है, ये आपका Odometer के ऊपर लिखा हुआ डिस्टेंस कितना उस बाइक ने ट्रेवल किया उसका डेटा यहाँ पर फीड है। और ये आपका डिजिटल जो है यानी इलेक्ट्रॉनिक वाला जो Odometer होता है वो आपका यहाँ पर शो हो रहा है। और नेक्स्ट इस पिक्चर में जहाँ पर आपको नंबर 372899 देखने के लिए मिल रहा है, ये आपका मैकेनिकल है, मीन्स इसके अंदर रोल्स लगे हुए रहते हैं जिस पर नंबर की डेटा रहती है और वो कॉन्टिन्यूस चेंज होता है। अब हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि Odometer आखिर इस डेटा को कैप्चर कैसे करता है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपकी जो व्हीकल्स होती हैं उसमें जो आपके टायर्स होते हैं उसके ज़रिए ये Odometer आपका कनेक्ट रहता है, जो कि आपका एज अ सेंसर फॉर्म में फिट रहता है और उस तरीके से वो उसके रोटेशन को काउंट करते हुए डिस्टेंस को कैप्चर करता है। तो I hope friends आज की वीडियो में आपने Odometer के बारे में ये जो छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी इसको समझ लिया होगा। मिलते हैं आप सब हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching.